क्रिमी मटका गुलफी हेलो फ्रेंज तमारो स्वागत छे मारा किस्चन मा आजी आपड़े बनावी सु मावा मलाई मटका गुलफी आ गुलफी एकदम क्रिमी टेस्टी अने एकदम बजार चेवी बंसे अने आपड़े आमा क्रिम नो यूज नई करिये अने आ मावा मलाई गुलफी तमे एकदम घरे आसानी थी बनावी सको तो चालो बनावी तो सौथी पेला मावा मलाई गुलफी बनावा माटे एक मिक्षर जार मा आपड़े 7-8 पीस्ता एड़ करी देसु 7-8 बदाम अने 7-7-8 काजुन एड़ करी देसु वे ड्राइफ रूट तमे तमाई पसंद प्रमाणे उच्छा के वथारे करी सको हड़ दो कप खांड उमेरी देसु अने एकदम सरसेवो पावडर तयार करी लेसु तो आ पावडर ने आपड़े एकदम फाइड नत करवानो आटलो दरदरो राखवानो चे अवे मावा मलाय गुर्फी बनावा माटे एक पेन मा त्रण कप दूध हुमेटी देसु तो अईया तमे फूल फेट दूध पन लई सको छो अने लो फेट दूध पन लई सको छो हवे आपड़े मा एकदम क्रीमी अने एकदम मावा मलाय जेवो टेस्ट आपपा माटे गेसीफस पेला पन लो राखी सु जेथी जेट मिल्क पाउडर सरस्री तेम मिक्स थय जे आने एकदम सरस्री तेम मिक्स करी लेवा मलाय जे पिगडि जय अने मिल्क पाउडर सारी रितेम सरस्रीते मलाई चे मेक्स थाई गेई चे तो तमारी पासे चो मलाई ना होई तो तमे आमा मिल्क पाउडर वधारे एड करी देशो तो पन एक दम फरफेक्ट मावा मलाई गुल्फी बन्चे वे यां बद्धु मिस्रन सरस्रीते मेक्स थाई गेई चे तो आ मिस्रन ने आपण मेनिट माटे कोक करी लेशु औने सरसे उक्रीमी थीक मिक्षर थाई जाहे तिया शुदि आपड़े कोक करीशु तो थोड़ी चरमा आपड़ो दूद सरस रिते उकड़वा लाग से तो आपड़े आ रिते इने सतत चलावता रेशु जेथी दूद छे नीचे चोटे ने औने मिल पावडर पन चोटे ने तो आरे ते हुँ सरस रिते दूद ने कोक करी लेशु एक थी बे उफाना आवे ते आसुदि आ दूद ने आपड़े कोक करीशु तो तमे जुव आरे ते उफाना आवे एटल आपड़े सतत मेक्स करवानु ने ते दूद छे बार उप्रा से तो आरे ते सतते ने मेक्स करता रेशु औने फरीथी आपड़े आ दूद ने सरस रिते कोक करीले शु तो तमे जुव दूद सरस रिते थीक थवा लग्यु छे तो दूद हवे सरस रिते में गरम करी आने सरस रिते कोक करीली दु अवे सरस आ रिते दूद कोक थाई जै आन करी सको तो बद्धोच पावडर आपड़े सारे रीते मिक्स करी देशू पावडर येट करवा थी येनो खुब सरस येवो कलर आवसे आवे आ ड्राइफ्रूट पावडर ने आपड़े सारे रीते मिक्स करी देए अने साथे आपड़े एमा एकदम सरस बज़ार चेवो कलर आपपा माट ए थोड़ा केसर ना तारो मेरी देए अने सारे रीते मिक्स करी लेए आ दूद ने आपड़े सरस रीते कुख करी सू खान शे ए सरस रीते कुख थै जै अने एनू पाणी शे ए बड़ी जै त्यासुधी कुख करवानू तो हवे आ दूद सरस रीते थीक थवा लाग से एडले साइड मा चोट से तो साइड मा थी पणा दूद ने आपड़े लेतु जवानू अने एकदम सरस क्रीमी आ मिक्सर तयार थै जै त्यासुधी अपड़ेने कुख करे सू तो आ मिस्रन ने आपड़े सतत चलावतारे वा जेथी मिल्क पावडर के बदाम काजुन पावडर छे ए निक ची चोटे ने और साइड मा थी पण आपड़े दूद ने आ रीते लेतु जवानू तो एकदम सरस एवु क्रीमी आ मिक्सर तयार थासे तो तमेचु वह थोड़ी जवार मा आपड़ू मिस्रन सरस रीते कलर च चेंज थाई गयो चे अने हजु आपड़े एने 10 मिनिट माटे कुक करेशु जे थी एकदम सरस थीक तयार थाई चे आ मिस्रन ने कुक करता 10 मिनिट थाई गयी चे हवे दूद सरस रीते थीक थवा लाग्यू चे तो तमेचु वह सरस रीते दूद थीक थाई चे त्या अपड़े ने कुक करेशु उपर्थी जे पन मलाई थाई येने आपड़े वच्चे दूद मा लेता चासु तो आरीते सरस रीते में दूद ने कुक करीली थू थोड़ू थीक पन थाई गयो चे अनकेसर नो पन खुबस सरसे वो कलर आवी गयो चे तो हवे आ मिस्रन ने आ अटधू थाई जे त्या सुदी कुक करीशु चो तमने वधारे क्रीमी अने वधारे थीक गुल्फी पसंद होई तो तमारे वधारे पन कुक करी सकाई हवे गेसनी प्लेम बंद करी देशु अने आ मिस्रन ने नीचे उतारी अने आरी ते मिक्स करीलेशु अने एकदम सरस 9 ठंडू करीलेशु तो यामे सरस रिते 10 मिनिट माटे ठंडू करीलीथु तमैं चूवे एकदम सरस थीक ठेगलाईउ छे और एकदम सरस की मिस्रन तयार चे तो आ मिस्रन माथे आपणे माटला गुल्फी तयार करीसु तो माटला गुल्फी बनावा माटे में यान आरी थ બે માટલા લીધા છે મારી પાસે આરીતના બાવુલ છે એમાં આપણે ગુલ્ફી જમાવીસુ તો આપણે બાવુલ માં તે મિસ્રણ એડ કરી દેશુ જો જમારે ઇયા થોડા ડ્રાઇફ્રૂડ એડ કરવાવોય તો તમે ઉપર થી પણ થોડા આસે પલાસ્ટિક ના હોય તો એ પણ ઠાકી અને તમે સેટ કરી સકો છો તો સરસરિતે મે બંને મટકાને ફેલ મટકાને આપણે સેટ થવા માટે ફ્રીજર માં રાખી દેશું તો આઠ કલાક માટે ફ્રીજર માં સેટ થવા માટ પાંદળી થી ગાનીસ કરી દેએ તો એકદમ બજાર જેવી કરીમી થીક માટલા ગુલ્ફી તયાર છે આરીતે તમે મા મારી આરીપી સારી લાગી ઓએ તો રેસીપી ને લાઇક કર્જો શેર કર્જો ઔએ મારી ચને ને સીકરીબ કર્જો થેછે કરી નેળ નેવགડ ને નેડ નેસકરીાચ નેને નેંડ નેાવાંળને નેન નેંડ નેસા નેણ્ય નેારામેં